हलो प्रेंट स्वागत आपका हमारी यूटूब चैनल सिव टेकिसमार तो आज हम लोग लिए फिर से एक और एच्पी का ओल-in-one PC लेके आया हूँ और अभी मैंने कुछ टाइम पेले ही अराउंड 50,000 के आसपास HP के all-in-one PC की unboxing का वीडियो बनाया था अगर आप लोगों ने वो वीडियो नहीं देखा है तो उपर आपको आई बटन में वो उसका link मिल जाएगा वाजा कि वो वीडियो चेक आउट कर सकते हो और मैंने सोचाई कि यार उसका budget थोड़ा ज्यादा था तो आज आप लोग बजट सेग्मेंट में HP का all-in-one PC लेकिया हूँ और आज मैं इस मोडल की unboxing करने वाला हूँ वो है HP का all-in-one 22DF-0-4-in इसी मोडल की करेंगे आज unboxing देखेंगे इसकी build quality और इसकी performance कैसे अपने को मिलती है और friends अगर आप लोगा budget around 38,000 के आसपास है और आप एक budget सेग्मेंट का all-in-one PC पर्चेज करने के सोच रहे हूँ तो आप लोग लिए काफी उच्पल वीडियो रहने वाला है तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं और बोक्स को ओपन करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नहीं आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर कर लिए साथ ही में बैल आइकन को प्रेस कर लिए इसी प्रकार टेक्सर रिटेट वीडियो बनाता रहता हूं तो बिना टाइम वेस्ट के जल्दी सी बॉक्स को कर लेते हैं ऑपन बोक्स को ओपन करने से पहली कर लेता हूं में इसकी मैनिफेक्चर की बाद तो बोक्स को कर लेते हैं ओपन बोक्स कोंटेंट की बात करूं तो यह अपने को दो ऐसे स्रीज के बोक्स दिये हुए है और पहले इनी को ओपन कर लेते हैं इनमें क्या क्या दिया हुआ है तो सब सब पहले यह आपने को मिल जाता है सेट अप गाइड और जहां तक मिर को पता और केबिल और वो काफी अच्छी क्वालिटी की प्रवाइड करवाती है कम्पनी और अडप्टर देखते हैं तो एच्पी का 65 वोट का एच्छी पाउर अडप्टर दिया हुआ है एच्पी की ब्रांडिंग आपको देखने को मिली रही है यह है इसका माउस अपने को आल इन यार इस माउस के बारे में यह कह सकता हूँ 10 साल में मेरे पास यह माउस खराब नहीं हुआ तो इसी वज़े से साथ कम्पनी अभी भी यही माउस प्रवाइड करवा रही है दूसरे बोक्स में अपने को कंफर्म है इसमें कीबोड दिया हुआ है और फ्रेंड्स सबसे करकिंग दी हुई है तो इसे भी रिमूव करते हैं और मैं इसकी प्लास्टिक रेप को भी करता हूँ रिमूव यह है अपना HP का All-in-one PC और इसको मैं boot setup करने से पहले कर लेता हूँ मैं इसके ports की बाद इस All-in-one PC के ports की कर लेते हैं बाद तो यहां पने right side में दिया हुआ है power button और नीचे की तरफ आपको मिल जाता है security slot और ports पे नेज़र डालते हैं तो यहां पने को USB के 2.0 के 2 port और USB 3.0 के 2 port एक power in और आपको HDMI port दिया हुआ है और RJ45 port आपको मिल जाएगे जिसे LAN port भी कहते हैं अगर आपके पास एक अच्छा broadband रहेगा तो आपको एक अच्छी speed प्रोइड करवा देगा और headphone microphone के लिए 3.5 mm audio jack और से handle की तरह कभी भी use मत कर लेना webcam उखड के आ जाएगा और यहां आपको नीचे की तरफ दिया हुआ है multi card reader slot और आपको नीचे की तरफ भी air vent दिये हुए है और उपर की तरफ भी आपको मिल जाते है air vent पीछे की तरफ जो यह unique design दी हुई है वो भी काफी awesome लगी और जो इसम stand दिया हुआ है वो पे और मेटल का stand दिया हुआ है तो काफी unique design लग रहा है तो इस PC का फट अपट कर लेते हैं boot setup तो पहले power button को करते हैं on आगे तरफ आपको lighting देखने को मिल रही है white color गी और आपको center में देखने को मिल रही है HP की branding और mention के गये हैं यहां branding home and student 2019 AMD Ryzen 3 processor दिया experience लेके देखेंगे इसमें one tv की HDD दी हुई है और performance कैसे मिलती है laptop में आपको पता ही है कि बिल्कुल slow performance मिलती है आज all in one में भी try करते हैं तो मैंने इस PC का boot setup कर लिए है और जो boot setup में टाइम लगा है वो around 15 minute की आसपास ही लगा है और वो इसी वज़े से लगा है क्योंकि इस SSD नहीं दी हुई है पर आपको तो पता ही है HDD कैसे चलती है इस PC के specification की कर लेते हैं बात तो सब सब पहले मैं प्रोसेसर की बात करता हूं तो यहां आपने को AMD Ryzen 3 325 0u processor दिया हुआ है और इसकी मैं clock speed की बात करूँ तो 2.6 GHz दी हुई है MaxBooks Technology से आप इसे 3.5 GHz तक यूज़ कर सकते हो और इसमें आपको 2 core 4 thread का processor दिया हुआ है और इसमें आपको 4 MB की case memory देखने को मिलेगी next बढ़ता हूं मैं इसमें memory की तरफ तो यहां आपने को 8 GB की DDR4 2400 MHz की रेम दी हुई है और रेम के 2 slot दिये हुए है तो आप इसे extend कर सकते हो 16 GB तक तो यार यहां थोड़ी से रेम की GHz मेरे को कमी देखने को मिली है next बढ़ता हूं इसमें मैं storage की तरफ तो यहां आपने को 1 TB की HDD दी हुई है और वो Seagate Company की है अच्छी आती है Seagate Company अच्छी बनाती है HDD और इसमें आपको एक empty slot और मिल जाएगा अगर आप in future में इस PC को अच्छी performance अगर आपको चीए तो आप इसमें SSD को install कर सकते हो next बढ़ता है इसमें connectivity की तरफ तो यहां मैंने को Wi-Fi 5 और Bluetooth 4.2 वर्जन दिया हुआ है और लाच में बात कर लेते हैं इसमें GP की तो यहां मने को AMD Radeon Vega 3 Graphics दिया हुआ है और Total 5GB GPU मेमोरी के साथ आता है यह और मैं इसमें आपको वीडियो की quality भी test करा देता हूँ कैसी quality अपने को मिलती है और इस PC की display की में बात करूँ तो यहां मने को 21.5 Wi-Pins की Full HD Anti Glare VA Panel के साथ यह display दी हुई है और इसकी अगर मैं brightness की में बात करूँ तो 250 nits की आपको इसमें brightness मिलेगी color gamert की में बात करूँ तो यह आपने को 72% anti-asie ratio देखने को मिलेगा तो यार यह मेरे को बिलीव नहीं हो रहा था मैंने पिछले जब All-in-one PC का भी वीडियो बनाया था तो उसमें video quality इतनी अच्छी आ रही थी और अब आज आपके सामने हैं एक budget segment का All-in-one PC की unboxing कर रहा हूं तो इसमें भी video quality आपके सामने देखो यार बहुत ही शानदार video quality मेरे को देखने को मिल रही है तो इस PC में आपको video का experience काफी अच्छा रहने वाला है और यह आपको नीचे की तरफ दिये हुए हैं टूटू वाट के dual stereo speaker तो इनकी भी मैं आपको audio की quality test करा देता हूं तो मैंने अभी आपको audio की quality test करा है और audio की quality मेरे को काफी अच्छी लगी surround sound लगा और मैं इसमें आपको Bluetooth से audio playback भी करके बताता हूं तो सब सब पहले आपको Bluetooth पे क्लिक करना है और show Bluetooth device उपर की तरफ दिख रहा है add Bluetooth तो यहां आपको add करना है Bluetooth पे क्लिक करना है और जैसे कोई भी आपका TV हो या कोई mobile हो जैसे मेरे पास mobile है तो मैं mobile को connect करता हूं और यहां मेरा मूबाइल कनेक्ट हो गया है और मैं आपको ओडियो प्लेवेक करता हूँ इसमें तो आप अपने मूबाइल से भी ओडियो प्लेवेक कर सकते हो और हम तो गया है आपको ये नॉन कोपिराइट म्यूजिक ही सुना सकते हैं तो जबी भी आप All-in-one PC पर्चेस करो तो तब आप सुल ले ना तो मैं इस All-in-one PC का आपको बूट स्पीड भी टेस्ट कराने जा रहा हूँ देखते हैं HDD में कितना टाइम लगता है वान टू थ्री इस PC में जो टाइम लगा है वो अराउंड 25 सेकंड के आसपास ही लगा है वैसे यार मैं एजे कंपेर करूँ आई 3 10 जनरेशन से तो उससे तो काफी फास्ट बूट हो रहा है इस PC में मैं आपको वैब केम के क्वालिटी पर टेस्ट करा देता हूँ इसमें HD वैब केम दिया हुआ है और साथ ही मिसमें आपको इंटेगरिटेड डिजिटल ड्यूल एरे माइक्रोफोन के साथ आता है त तो वैब केम की क्वालिटी अपने सामने आ रही है फोटो क्लिक करके देखते हैं वैब केम की क्वालिटी यार मेरेको तो एवरेजी लगी तो फ्रेंड्स यह था HP का All-in-one PC, Ryzen 3 का इसमें प्रोसेसर दिया हुआ है 3250U, RGB की RAM है और 1TB की इसमें HDD दी हुई है Seagate की, इसम आप in future के अंदर अगर SSD इंस्टॉल कर लेते हो तो इस All-in-one PC के आपको performance काफी अच्छी मिल जाएगी और फ्रेंड्स अगर मैं इस PC को अगर मैं Intel के i3 10 generation से अगर मैं compare करता हूँ तो यार Ryzen 3 वाले प्रोसेसर में मेरेको performance काफी अच्छी लगी तो अगर आप एक student हो और आ आप इसे पर्चेज कर सकते हो और इस PC की अगर मैं operating system की में बात करूँ तो आपको इसमें window 10 home single language 64 bit में pre-store lifetime के लिए मिल जाता है और साथ ही मैं इसमें आपको मिल जाएगा student के लिए home and student 2019 office उसका भी activation आप लोगों के लिए lifetime के लिए मिलने वाला है बैस फिलाल वीडियो में इतना ही उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आया होगा अगर आपको इस PC के regarding कोई भी क्यूसन कोई भी डाउट हो तो मुझे comments box में जरूर comments करके बताना मैं मिलता हूँ आपको अगले वीडियो में तब तक के लिए जैहिन वन्यमात्रम इता है